जूठे इनसान की उंची आवाज, सच्चे इनसान को खामोश तो करा सकती है, लेकिन सच्चे इनसान की खामोशी, जूठे इनसान की बुनियाद हिला देती है। राधे राधे शर्मा जी की कहानी चैनल पर आप सब का हार्दी खार्दी स्वागत अभिनंदल। एक बार एक सेठ अपनी दुकान पर बैठे थे, दोपहर का समय था, इसलिए कोई भी ग्रहाक नहीं था, तो वो थोड़ा सुस्ताने लगे, इतने में ही एक संत भिक्षुक भिक्षा लेने के लिए दुकान पर आ पहुंचे, और सेठ जी को आवाज लगाई कुछ देने के ल और दान देने के लिए एक कटोरी चावल बोरी में से निकाला, और संत के पास आकर उनको चावल दे दिया, संत ने सेठ जी को बहुत बहुत आशीरवाद और दुआएं दी, तब सेठ जी ने संत से हाथ जोड़कर, बड़े ही विनमरभाव से कहा, कि हे गुरुजन, आपक शंका का समाधान पूछना चाहता हूं, संत याचक ने कहा कि जरूर पूछो, तब सेठ ने कहा कि आप मुझे बताइए कि लोग आपस में लड़ते क्यों हैं, संत ने सेठ जी के इतना पूछते ही, शांत सभाव और वानी में कहा कि सेठ, मैं तुम्हारे पास भिक्षा ले के लिए आया हूं, तुम्हारे इस प्रकार के मुर्खता पूर्वक्स वालों के जवाब देने नहीं आया, इतना संत के मुख से सुनते ही, सेठ जी को क्रोध आ गया, और वो सोचने लगे कि ये कैसा घमंडी और असभ्य संत है, ये तो बड़ा ही कृतग्न है, एक तरफ मै मैंने इसको दान दिया, और ये मेरे को इस प्रकार की बात बोल रहा है, इसकी इतनी हिम्मत, और ये सोचकर सेठ जी को बहुत ही गुसा आ गया, और वो काफी दिर तक उस संत को खरी खोटी सुनाते रहे, और जब अपने मन की पूरी बड़ास निकाल चुके, तब कुछ श और आप गुसे से भर गए, और लगे जोर जोर से बोलने चिलाने, वास्तो में केवल गुसा ही सभी जगडे का मूल कारण होता है, यदि सभी लोग अपने गुसे पर काबू रखना सीख जाएं, तो दुनिया में जगडे कभी नहीं होंगे, क्योंकि ये क्रोध ही सब जग का मूल कारण है, इसलिए जितना हो सके, अपने क्रोध पर नियंतरन रखें, क्रोध में हम आकर क्या कुछ कर गए, ये बाद में पता चलता है, उस वक्त नहीं पता चलता, क्योंकि क्रोध में व्यक्ति अंधा हो जाता है, इसलिए जितना हो सके, अपने क्रोध पर काबू रखें तो कभी भी जगडा नहीं होगा अच्छी लगी ना कहानी अगर कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल कहानी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मि धन्यवाद